और खास बात ही है अगर हमारा हमने चालू कर दिया मोटर और उसके बाद आगे से जो आजिनी है हमारा मजदूर है उसे पंप नहीं खोला वो मतलब गन नहीं खोली तो यह चालू नहीं होगा वापस फिक देगा हो वापस मतलब अंदर पानी चला जागा तंगी में तो ऐसा अगर आप इसको बनवाना चाहते है यह वीडियो पूरी देखें अब यह टेक्टर है फार्म टैक 25 चैंपियन इसके पीछे लगी हुई है इसकी टैंक की कैपसिटी कितनी है यह 500 लीटर की है किसान एग्रो खतुली से इसको बनवा के लाए है ठीक है अगर आप खरीदना चाहते हैं यह देखें किसान एग्रो इंडस्टी मुबाइल नंबर यहां दिया गया है पर पूरी वीडियो देखें ठीक है यह देख लो य ये जो टैंक के ब्यों कर्कैंवी विक्टस का है तैंक इस पर ठीक है क्या मिजन पॉम्प ये जो पॉम्प है ये झाद्व करें हेल बात करें इसकी या वेश्चरक्ता लेक्ष्टा की तो इस हैवी पाइफ मेंन इस मशीन के साथ आपको कितना मिटर मिलन सब में Ciao मेंटर प इसे गंटे में कितना इस्प्रे कर देते हैं यह गंटे में कर देता है दस बीगे मतलब डेढ़े कड़ अच्छा यह क्यों लाइक खतोली जे आमारे मुझे फरनकर में भी तो मिल जाते हैं किसान बाते हैं किसान बाइयों को बताई इसमें जो पंप है वो अच्छी अच्छा यह और क्या खास बात है कि हमने चालू कर दिया मोटर और उसके बाद आगे से जो हमारा मजदूर है उसके पंप नहीं खोला वह मतलब गन नहीं खोली हां तो यह चालू नहीं होगा वापस फेक देगा वापिस मतलब अंदर पानी चला जाएगा टंगी मिल जोग है आपको लाइव चला कर दिखाएंगा यह थिए फार्म टैक 35 है इसके उपर ही वीडियो बनाएगे बनाते तो आज पर आज देखो लो महसम खराब है तो अगली वीडियो में इसके हम आपको लाई पर्फूरमेंस दिखाएंगे यह देख लो कर खरीदना चाहते हैं तो इन से संपरक कर लेना ठीक है वोल देना विकार भाई की वीडियो देखके आपको संपरक किया है थोड़ी बहुत छूट दे आपको यह बाई तो एक तालीस अजार रुपे का लेग आये है पर यह यह डेढ़ सो मेटर पाए तो खिसान भाई वीडियो आपको कैसी लगी कमें करके जुरूब बता है फिलाल की वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपका बहुतант धन्यवाद बहुत जल् líं मिलते हैं यह इंज यह अगरिकतर समबन्दित वीडियो में तबеся desenvolv में तब तक के लिए आपका दिन सुभोब में सुबहू धन्यवास ख्या थैंकियू वी